तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे नए पॉडकास्ट में और आज हमारे साथ एक बहुत ही बेहतरीन गेस्ट हमारे साथ मौजूद है। तो कुछ टाइम पहले परमीश भाई का हमने पॉडकास्ट करा था तो हमने उनसे पूछा भाई आपके एक शॉर्ट में ना ड्रिफ्ट बहुत तगड़ी तगड़ी लग रही है वो कौन लगा रहा था?
Punja Daab सॉन्ग में।
हाँ Punja Daab सॉन्ग में। तो फिर उन्होंने नाम लिया भाई वो एक F10 Dalal करके बंदा है वो आ, मार रहा था ड्रिफ्ट। हमने कहा यार वाह। तो फिर F10 Dalal का हमारे पास मैसेज आता है कि भाई आप भी आओ आपको भी लगवाएंगे ड्रिफ्ट। तो हमने कहा भाई ड्रिफ्ट तो लगेगी ना लगे लेकिन आप जो काम कर रहे हो उसके लिए एक पॉडकास्ट तो बनता है क्योंकि भाई हर कोई ये काम नहीं करता। बिल्कुल अनयूजुअल काम है। फिर हमने भाई की प्रोफाइल देखी। भाई प्रोफेशनली रेस करते हैं इंडिया को भी रिप्रेजेंट करके आए हैं फ्रांस में। तो हमने कहा यार ऐसा गेस्ट तो हमें यहाँ पर चाहिए ही चाहिए।
भाई ऐसी ड्रिफ्ट ना सही बता रहा हूँ फास्ट एंड फ्यूरियस जैसी मूवीज में देखी थी हमने। हाँ। और जब Punja Daab आया तो भाई ऐसी ड्रिफ्ट हमने कहा भाई ये बंदा बढ़िया है जो ऐसी ड्रिफ्ट मार रहा है इंडिया में कोई पहला पहला काइंड ऑफ देखा है मैंने तो इंडिया में देखो।
भाई welcome सबसे पहले तो thank you आप इतने शॉर्ट नोटिस पे हमारे बीच आए।
बिल्कुल बिल्कुल thank you आपको भी आपने बुलाया।
आप आप ये बताओ कि जो आपने फील्ड चूज करी है इतनी अनोखी इसका इसके पीछे राज क्या है कि भाई मैं तो racing करूंगा और हाँ इंस्पिरेशन क्या है क्योंकि बहुत रिस्की है।
इंस्पिरेशन
इंस्पिरेशन ये है कि खून में था फादर अपने टाइम पे करते थे प्लस हमारी टॉयज़ की फैक्ट्री थी तो गाड़ियों का शौक़ था बचपन से ही। और फिर जैसे जैसे बड़े हुए रोड पे तेज़ चलाने लगे गाड़ी तो पेरेंट्स को लगा भाई racing या ट्रैक सेफ़ है रोड पे तेज़ चलाने से। तो पोलो कप एक आया था वी डब्ल्यू ने लॉन्च किया था पोलो कप racing सीरीज़ थी वो। तो उसके सिलेक्शन में गया और सेलेक्ट हो गए और वहाँ से जर्नी शुरू हुई 2010 पोलो कप से।
तो एक घर वालों तक बात पहुंचने से पहले किसी पुलिस वाले ने रोका था तेज चलाते हुए कुछ ऐसा कुछ हुआ
आ, नहीं घर वाले साथ ही होते थे।
अच्छा।
अच्छा अच्छा उन्हीं के साथ ही तेज चला रहे होते थे भाई।
हाँ।
ये तो भाई बहुत मुश्किल है हम ना कर पाए।
उसमें था क्या जय? फोर्थ क्लास फोर्थ क्लास से स्टार्ट फोर्थ क्लास में फ़र्स्ट टाइम चलाई थी।
फोर्थ क्लास में आपने गाड़ी चला दी थी।
हाँ हाइट थोड़ी लंबी थी मारुति एट हंड्रेड थी। तो रैंडमली ऐसे ही बात हुई सुबह स्कूल जाते टाइम तो फादर ने कहा कि तुम में से जो भी बिना जब हम मैनुअल गाड़ी चलाते हैं तो स्टॉल होती है गाड़ी जनरली जब आप फ़र्स्ट टाइम चलाते हो।
हाँ।
तो उन्होंने कहा हम तीन भाई बहन हैं तो उन्होंने कहा जो भी चलाएगा बिना फ़र्स्ट टाइम स्टॉल करे गाड़ी स्टॉल नहीं करेगा। वो पूरा पार्क था घर के बाहर जैसे आपके घर के बाहर है तो उसका राउंड काट के आएगा। तो पहले सिस्टर ने ट्राई किया फिर ब्रदर ने किया दोनों से स्टॉल होगी और मैंने फ़र्स्ट गो में चला दी। तो बस तब जर्नी शुरू हुई थी तब से आज तक गाड़ी चला रहा हूँ।
तो भाई अब आते हैं इस पे racing वगैरह क्या होती है इंडिया में? आप कौन सी रेसेस में गए हो? ये सीरीज़ में आप कोई भी कैसे एनरोल कर सकता है? थोड़ा इसके बारे में बता।
देखो एनरोल इंडिया में मल्टीपल फॉर्मेट्स हैं। आपका सर्किट racing है गो कार्ट्स है then L G B Swift है और आपका इंडियन टूरिंग कार चैम्पियनशिप है ये तो racing का हो गया बाइक racing भी है बाइक के भी अलग अलग फॉर्मेट्स है प्लस आपका रैलीज़ है एक आपकी डर्ट ग्रेवल फिर आपका आता है एंडोरेंस जो डेजर्ट में होती है फिर आपकी माउंटेन्स में होती है Gezhouba and the Great Himalayan Rally. तो ये काफ़ी सारे फॉर्मेट्स है। बाकी जो न्यू कमर है वो लोकल इवेंट से शुरू करें जैसे हमारा बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट है नोएडा में इसमें इवेंट्स होते हैं ऑटो क्रॉस टाइप उसमें जाए कोई भी गाड़ी हो आप लेके जा सकते हैं।
अच्छा।
और हाँ आपकी कैटेगरीज होती है उसमें।
सिर्फ़ गाड़ी होनी चाहिए आपके पास बाकी
आपके पास गाड़ी होनी चाहिए और एंट्री फ़ी के पैसे होने चाहिए।
कितना फ़ीस है?
फ़ी डिपेंड करता है आप कितने लैप लेते हो पर लैप जनरली कॉस्ट करता है अराउंड फोर थाउज़ेंड।
अच्छा।
हाँ फोर थाउज़ेंड फ़र्स्ट लैप हुआ फिर वो ग्रेजुअली हज़ार हज़ार कम होते चले जाएँगे।
तो भाई उसमें मैक्सिमम आपने जो बुद्ध सर्किट इसकी बात करते हैं कितनी खींची हुई है आपने गाड़ी उस पर
हाँ हाँ हाँ। बुध सर्किट डिपेंड करता है जैसे मेरी जो फाइव सीरीज़ है वो 210 टच करती है।
अच्छा।
हाँ S L S A M G थी जब फार्मूला वन हो इंडिया में तो मैं उनकी मेडिकल टीम में था। तो जब हम वो प्रैक्टिस करते थे कि कैसे एम आई वी बोलते हैं उनको एम आई वी व्हीकल्स होते हैं वो टर्न्स पे खड़े होते हैं कोई एक्सीडेंट होगा तो हमें बाहर आना होता है जो ड्राइवर है उसको गाड़ी से निकालना होता है वो ट्रेनिंग दी जाती है। तो तब चलाई थी S L S A M G तो वो टू सिक्सटी के अराउंड टच करती है।
तो वो वाली फास्टेस्ट थी जो आपने
हाँ वो वाली फास्टेस्ट थी।
भाई ये बताओ जो आप racing कर racing करते हो आपका फेवरेट फॉर्मेट कौन सा है? आप किसमें स्पेशलिस्ट हो?
देखो हाँ ये आपने काफ़ी अच्छा क्वेश्चन पूछा। नॉर्मली ड्राइवर्स क्या है कि tarmac is not our cup of tea या gravel is not our cup of tea. तो लेकिन मेरा ये है मैं सारे फॉर्मेट्स कर चुका फॉर्मेट्स हाँ एक्स, मैं एक्सप्लेन करता हूँ।
भाई थोड़े फॉर्मेट एक्सप्लेन कर दो हमारी ऑडियंस।
जैसे सर्किट racing है आपका क्लोज सर्किट बीआईसी है जैसे वो क्लोज सर्किट racing है उसमें एक सर्किट है लेआउट डिजाइंड है आपको उसमें गाड़ी चलानी है। एक तो आपका ये हो गया एक ट्रैक डिफाइंड है एक आपका हो गया ऑटो क्रॉस।
मतलब ट्रैक डिफाइंड है।
ऑटो क्रॉस के अंदर क्या होता है कौन से या कौन से बेसिकली आपका ट्रैक डिज़ाइन करते हैं वो छोटा ट्रैक होता है हंड्रेड टू हंड्रेड मीटर्स का उसमें आपको गाड़ी चलानी है वो हर बार नया ट्रैक बनेगा जब भी इवेंट होगा।
अच्छा।
सेम इज़ जिमखाना जिमखाना भी सेम मतलब कौन से ट्रैक बनता है और छोटा इवेंट है। बाकी आपका रैलीज आ गया जैसे आईएनआरसी होती है रैली तो आईएनआरसी में आपका लॉन्ग स्टेजेस होती है फिफ्टीन किलोमीटर्स की स्टेज हो गई ट्वेंटी किलोमीटर्स की हो गई। हाँ आपको अलग अलग जगह जाना होता है बीच में आपका ट्रांसपोर्टेशन होता है देन आपकी सुपर स्टेजेस होती है। फिर आता है आपका एंड्योरेंस जैसे डेजर्ट स्टॉर्म होगी या रॉयल राजस्थान रैली होगी उस वो होती है डेजर्ट में दोनों। तो उसमें आपकी स्टेजेस एक सौ पचासी किलोमीटर दो सौ किलोमीटर तक चली जाती है। तो आपको एक गो में 200 किलोमीटर सैंड ड्यून्स पे गाड़ी चलानी है वहाँ पे वो एंड्योरेंस वाली चीज़ काम आ जाती
तो वहाँ पे कार्स भी तो अलग होती होंगी ना उनके टायर्स।
नहीं आप जैसे रैली है आईएनआरसी है रैली में आप जिप्सी भी चला सकते हो पोलोज भी चलती है मोस्टली आज की डेट में पोलोज चल रही है पोलोज आर इन रैलीज के अंदर। और जो एंड
पर पोलो तो काफ़ी लो बेस कार नहीं है।
नहीं पोलो के अंदर नहीं ऐसा नहीं है रैली के अंदर आपको हाइट की ज़रूरत नहीं है।
अच्छा।
जो आईएनआरसी की मैं बात कर रहा हूँ वो डर्ट ट्रैक हो गया टारमैक हो गया मिक्स है मिक्स ऑफ ऑल तो उसमें आपको गाड़ी की हाइट की ज़रूरत नहीं है बाकी आप सस्पेंशन डालो तो अब सस्पेंशन का खेल है सारा और वो कॉस्ट भी काफ़ी करता है। जैसे पोलो का जो राइगर कंपनी का सस्पेंशन आता है वो आपको अराउंड साढ़े पाँच लाख के अराउंड कॉस्ट करता है। तो कार की जितनी कॉस्ट तो सस्पेंशन में ही आप दे रहे हो।
तो इसमें ये बताओ आपकी जैसे आप हो इसमें तो इन, इनकम कितनी है? करियर वाइज लोग ले सकते हैं इस चीज़ को या
देखो नहीं ले सकते, इंडिया में तो नहीं ले सकते।
अच्छा।
हाँ मतलब बहुत ही कोई आप लाखों में से एक हो गए जिसकी किस्मत चमक जाती है, जिसको टाइमली स्पॉन्सर मिल जाते हैं और स्पॉन्सर लॉन्ग रन में उनके साथ रहते हैं। जैसे प्लस टैलेंट भी होना चाहिए आप में, जैसे गिने चुने ही है, गौरव गिल हो गए और नरेन कार्तिकेयन हो गए, गिने चुने लोग ही है जो कैरियर बना पाए इस फील्ड के अंदर, बाकी तो सब अपना शौक पूरा करें।
भाई थोड़ा वहाँ का एक्सपीरियंस बताओ आप फ्रांस गए थे आपने बताया।
हाँ।
तो वहाँ पे जाना कैसे हुआ और वहाँ पे अ, क्या फॉर्मेट था और सारा एक्सप्लेन करो।
क्या फॉर्मेट था?
फॉर्मेट ये था कि वहाँ पे ऑटो स्लैलम के अंदर सेलेक्ट हुआ था मैं, क्योंकि मैं जिम खाना का नेशनल चैंपियन हूँ।
जिम खाना मतलब जो कौन से ट्रैक बनेगा और वो छोटे ट्रैक में आपको रे तो उसमें मतलब सारी गाड़ियाँ एक साथ चलती हैं, सबके लैप रिकॉर्ड होते हैं, One at a time timing.
Gymkhana is like auto cross. Yes yes yes. हाँ उसमें ट्रैक नहीं, single single one at a time. हाँ lap time record होगा। वो क्या है, वो परसीजन का है बहुत ज़्यादा, मतलब उसमें आपको स्पीड इतनी चाहिए चाहिए लेकिन आप परसाइज होने चाहिए।
अच्छा।
कौन पे लग रहा था पेनल्टी पेनल्टी हो रही है?
पेनल्टी है फाइव सेकेंड टेन।
मतलब उसमें हाँ टाइम बढ़ जाएगा आपका और।
हाँ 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 फाइव सेकेंड ऐड हो जाएंगे जैसे एक कोन हिट किया, प्लस आपने कोई आ, मतलब आपने कोई एरिया मिस कर दिया, ट्रैक मिस कर दिया, लेआउट मिस कर दिया, तो उसकी थर्टी सेकेंड्स पेनल्टी या डीएनएफ भी हो सकते हो, डिपेंड करता है कंट्री टू कंट्री क्या फॉर्मेट है। तो उसके अंदर मैं नेशनल चैंपियन था जिम खाना का, तो वहाँ पे इन्होंने बुलाया कि ऐसे ऐसे ऑटो स्लैलम है, हमने पार्टिसिपेट किया। वो बेसिकली जैसे ओलंपिक्स होते हैं ऐसे मोटर स्पोर्ट्स का ओलंपिक्स है। जैसे ओलंपिक्स के अंदर आपका हंड्रेड मीटर हो गया, जेवलिन थ्रो हो गया, कई सारे वो आ जाते हैं, इंक्लूड हो जाते हैं। ऐसे मोटर स्पोर्ट्स के जितने भी फॉर्मेट है वो एफ I A games के अंदर इंक्लूड हो जाते हैं। आपका ड्रिफ्टिंग हो गया, सर्किट racing हो गया, ऑटो स्लैलम, गो कार्ट्स, वो सारा का रैलीज, वो सारा कवर हो जाता है। तो उसमें एज अ टीम मैं और फीमेल ड्राइवर थी प्रगति, हम दोनों गए थे रिप्रेजेंट करने ऑटो स्लैलम में। टोटल हम सात लोग गए थे इंडिया से।
और कोई जीता वहाँ पे?
आ, नहीं जीते तो नहीं हम, क्योंकि फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस था, लेकिन हाँ बहुत कुछ सीखने को मिला।
तो भाई वहाँ पे आपको कार्स वो लोग प्रोवाइड करते हैं?
वो हाँ कार्स जो इवेंट ऑर्गेनाइज करता है वो प्रोवाइड करता है। जैसे हम थाईलैंड भी गए थे 2018 में गया था मैं, मैं और आ, मेरा एक पार्टनर था अर्जुन, हम दोनों गए थे और वहाँ पे हमने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। वहाँ पे हम आ, चार फॉर्मेट्स थे डिफरेंट डिफरेंट ऑटो स्लैलम के अंदर के फॉर्मेट्स, जैसे आपका सोलो हो गया, सोलो क्वालिफाइंग हो गया, डबल्स हो गया, टीम्स हो गया। तो उसमें हमने ऑलमोस्ट तीन फॉर्मेट में हम सेकंड आए थे। एशिया की सा, एशिया के सारे थे, मतलब पूरा एशिया का इवेंट था वो। तो आपके Japanese driver, Indonesian, then Malaysian, India से श्रीलंका, नेपाल और चाइना और आपका मतलब जो भी एशियन कंट्रीज़ है, इन सब की टीम आई थी।
तो इसमें भी भाई आपका मतलब सिर्फ़ प्राइस इसमें प्राइस क्या होता है?
इसमें ट्रॉफीज थी और हाँ प्राइज़ मनी भी था।
पे नहीं कर
तो भाई आपने थाईलैंड जाके सिर्फ़ गाड़ियाँ ही चलाई?
यस हाँ हाँ मतलब बेसिकली हाँ।
सेवेंटी थर्टी परसेंट सेवेंटी परसेंट गाड़ी चलो।
हाँ नहीं मतलब अपना हंड्रेड परसेंट गाड़ी पे ही दिया।
<laughs> मज़ाक कर रहे हैं। भाई थोड़ा फ्रांस का बताओ वहाँ पे कितनी कितनी कंट्रीज़ के लोग आ रखे थे?
फ्रांस पूरा वर्ल्ड लेवल पे इवेंट था, मतलब 90 कंट्रीज से वहाँ पे पार्टिसिपेंट आए हुए थे और सात दिन का इवेंट था अलग अलग फॉर्मेट से। ये था फ्रांस में मार्सेल जगह है पॉल रिकार्ड सर्किट है वहाँ पे। उस सर्किट के अंदर था सारा इवेंट। और मतलब सही था मतलब सीखने को बहुत मिला। हमने परफॉर्म भी ठीक किया, लेकिन एक तो लेफ़्ट हैंड ड्राइव गाड़ी, वो हमने कभी चलाई नहीं नॉर्मली इवेंट्स पे, यहाँ पे तो राइट हैंड चलती है। तो वो थोड़ा हमारा ड्रॉबैक रहा। लेकिन ठीक है, अब अगर पेनल्टीज़ वगैरह हटा दो तो टाइम तो फ़र्स्ट डे मैं फास्टेस्ट था सेकंड डे मैं ओवरऑल थर्ड था। लेकिन कौन पेनल्टीज़ लग के वो हम इलेवेंथ या फोर्टीन पे चले गए थे आउट ऑफ़ फिफ्टी
तो भाई जैसे आप सेलेक्ट हुए इंडिया से तो ये सब पूरा ट्रिप आपको स्पॉन्सर्ड था या फिर
नहीं सेल्फ स्पॉन्सर्ड था सारा।
पूरा तेरी।
हाँ कंप्लीटली उसमें हाँ सेल्फ हाँ शौक पूरा होना चाहिए प्लस दोस्तों का साथ था।
तो भाई आपने मतलब शौक के लिए लगाओ पैसे कोई दिक्कत नहीं है पर शौक पूरा होना चाहिए। अच्छा।
जैसे दोस्तों के किसी ने अपना रैप्स का काम किया हुआ है डिटेलिंग का काम किया हुआ है हेडलाइट्स अपग्रेड का काम किया हुआ है या साइलेंसर हाउस है जैसे आपने सुना होगा वो साइलेंसर मॉडिफाई करते गाड़ी के तो ये और प्लस एक दोस्त है जो इवेंट्स कराता है बीआईसी पे। हाँ लक्ष्य है। तो इन सबने कुछ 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 करके थोड़ा बहुत स्पॉन्सर कर दिया था बाकी सारा मैंने।
तो भाई आपको वैसे दोस्त देते नहीं होंगे जैसे शोरूम से गाड़ी उतरी है तो आपको देते नहीं होंगे चलाने के
नहीं नहीं
ये तो खींच
लिए कि भाई
वो वो पहले मेरे को देते
देगा।
प्रतीक भाई आप मत चलाओ।
हैं। वो पहले मेरे को देते हैं कि भाई तू गाड़ी चेक करके बता कैसी है।
अच्छा। अच्छा।
अच्छा। तो आप तो खींच देते होगे पूरी।
ठीक है। सिचुएशन पे डिपेंड करता है उस टाइम कैसी है।
आपने Punja Daab से पहले भी कुछ म्यूजिक वीडियोस करी होंगी?
हाँ जी।
तो कभी ऐसा हुआ है कि भाई ड्रिफ्ट करते करते अगली गाड़ी में लग गई हो जैसे कभी कभी कोई ऐसा एक्सपीरियंस
नहीं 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 नहीं।
भाई एक बात बताओ गोवा में डस्टर का क्या किस्सा हुआ था?
गोवा में डस्टर था।
ये क्या सीन है भाई?
ये भाई ने भाई के फ्रेंड ने कहा ये ज़रूर पूछना है। और एक और भी है वो भी पूछूँगा।
गोवा में हो मैं बताता हूँ हम हमें निकलना था मॉर्निंग में गोवा के लिए। नॉन स्टॉप जाना था हमें तो उससे पहले वाले दिन कोरोना की वैक्सीनेशन लगवानी थी फादर को मदर को और ग्रैंड मदर को। तो मैं सुबह पाँच बजे से उठा हुआ था बहादुरगढ़ से अपोलो हॉस्पिटल जाना था वैक्सीनेशन लगवाने। तो सुबह उठे वैक्सीनेशन लगवाई घर आया गाड़ी रेडी करी धुलवाई सामान इकट्ठा किया जो जो चिलर में डालना था और बैग्स वगैरह पैक किए और सोचा कि अर्ली मॉर्निंग निकलेंगे next day five thirty six. सारे दोस्त आ गए शाम को घर वो सर हो गए कि नहीं भाई अभी निकलेंगे रात को। तो मैं कहा यार सोए नहीं है थोड़ा रेस्ट कर लेते हैं लंबा रूट है छत्तीस घंटे लगेंगे। तो कोई नहीं माना सबने ज़िद करी और हम निकल गए रात को साढ़े ग्यारह बजे। गाड़ी चला रहे हैं चला रहे हैं। मैं कह रहा हूँ भाई सोने दो। कह रहे तू पैसेंजर सीट पे सो जा आगे। मैं पैसेंजर सीट पे नहीं सो सकता यार मतलब ड्राइवर चला रहा है मैं यहाँ सो रहा हूँ। बैक सीट दे दो। बैक सीट सारी प्री बुकड सब अपना बैग लेके तकिए लेके सो रहे हो उस पर इन्होंने किसी ने मेरे को सोने नहीं दिया।
सही बात है।
हम पहुँच गए कोल्हापुर। कोल्हापुर जाके आ, मेरे को डेढ़ घंटा सोने को मिला और उसके बाद फिर मैंने ड्राइव किया। हम छत्तीस घंटे में दो हज़ार किलोमीटर हम गोवा पहुँच गए रिसोर्ट में। पहुँच के फिर वहाँ पे आके एनर्जी आ गई। नहीं भाई अब नहीं सोएँगे।
वहाँ पूल था जिसमें कूलेंट जैसा पानी था, हम सारे उसमें कूद गए, हमें लगा नीचे टाइल ग्रीन होगी। दो दिन हम उसमें नहाए, तीसरे दिन वो क्लोरीन से उन्होंने पानी साफ किया तो ब्लू निकल के आया।
अरे तेरी।
<laughs> तो ये भी सीन था वहाँ, वो पानी गंदा था जिसमें हम दो दिन से नहा रहे थे।
ओहो।
हाँ फिर वो भी दिन नहीं सोए हम। नेक्स्ट डे सुबह सुबह घूमने निकल गए स्कूटी लेके, वो भी दिन नहीं सोए। रात को क्लब गए, जब क्लब से आ रहे थे तो बीच वगैरह पे बैठ गए। जब वहाँ से चले सुबह खाना खुना पैक करा के चार साढ़े चार बजे, तब मैं आगे था, इधर एक फ्रेंड था, पीछे दीपक था, ये ब्लैक शर्ट वाला, उसके पीछे एक मोहित था। सब सो गए गाड़ी में और चल रहे हैं चल रहे हैं, टर्न आया टर्न आया तो आइज़ ब्लिंक करके, मैंने ज़ोर से ब्लिंक करके ऐसे क्लीन कर रहा था, बस इतने में टर्न सीधा हो गया।
हाँ। अरे तेरी।
मतलब वो आइडिया नहीं रहा कि टर्न, हाँ टर्न आ गया और टर्न सीधा हो गया
टर्न आने वाला है।
हाँ।
और वो कोने पे पोल था, तो थे हम स्लो थर्टी फोर्टी पे रहे होंगे, तो उस पोल में लगी गाड़ी।
अच्छा।
हाँ पोल में लगी और दीपक को थोड़ी चोट लगी, बेल्ट नहीं बांधी हुई थी, आगे हमने बेल्ट बांधी हुई थी, एयर बैग वगैरह खुल गए और बेसिकली
भाई इतनी स्पीड पे एयरबैग एयरबैग खुल रहे हैं तो स्पीड ज़्यादा ही होगी।
नहीं स्पीड स्पीड स्लो थी हमारी, थर्टी फोर्टी की स्पीड थी, बेल्ट थी ना, सीट बेल्ट थी इसलिए एयर बैग खुल गए।
वो हंस रहे हैं वहाँ से।
वो तो सो रहा था, वो तो गोवा तक सोता गया है, जो पिछली सीट नहीं मिली वो इसी की वजह से नहीं मिली।
अच्छा। अच्छा।
तो जो ये हंस रहे हैं दीपक भाई ये सो रहे थे।
और इन्हीं को सबसे ज़्यादा चोट लगी सोते सोते।
हाँ और इसी को सबसे ज़्यादा चोट लगी, भगवान देख रहा है ना, <laughs> भगवान के घर देर है अंधेर नहीं। <laughs> तो ये सीन था गोवा। फिर भाई हम होटल चले गए, दूसरी गाड़ी हमने मंगाई, तो बीच में क्या हुआ, पोल गिर गया परपेंडिकुलर रोड के, तो पीछे स्कूटी पे आ रहे थे तीन चार लोग, तो तीन स्कूटी तो उसको क्रॉस करके निकल गई, एक स्कूटी वाला गाड़ी को देख रहा है, चले जा रहा है, पोल रोड के बीच में, पोल में स्कूटी मारता है, गिर जाता है, उसको हॉस्पिटल लेके जाते हैं, इसको भी दीपक को भी लेके गए हॉस्पिटल, और हम सारे होटल निकल गए। तो होटल निकलने से पहले जब हमें लेने आ रहे थे होटल पे, हमने फ़ोन कर दिया था मेरे भाई को कि भाई लेने आ जाओ, ऐसे ऐसे एक्सीडेंट हो गया। तो एक साथ में हनु था, कज़न है, उसने जो लोकल आ गए वहाँ पे चार पाँच, उनको कुछ उल्टा बोल दिया, उन्होंने तो वहीं छुरी निकाल के खड़े हो गए सारे।
अरे तेरी।
फिर वरना हम भाग रहे, वो हमारे पीछे भाग रहे।
अच्छा भागम भाग चल गई वहाँ।
हाँ हम भाग, मतलब ऐसे था जैसे फिर फाइव हंड्रेड मीटर्स दूर टर्न था, तो हम भाग रहे, वो हमारे पीछे भाग रहे, हमने दूर से देखा कि वरना आ रही है हमें बचाने। भाई आए हुए अभी डागर रोहित, वो वरना चला रहा था, वहीं से हम इशारा करें यू टर्न मार, यू टर्न मार, यू टर्न मारा उसने और हम सात लोग सारे वरना में।
घुसो घुसो घुसो।
घुसो घुसो घुसो, जर्मनी जर्मनी हो गया था। <laughs> टोटल दो आ रहे थे, सात हम नौ लोग थे हम वरना में। जो हन्नू था उसका सर इस दरवाजे से बाहर है, पैर इस दरवाजे से बाहर है, ऐसे लिटा रखा था हमने उसको।
ओ भाई ये तो बहुत तगड़ा ये तो मूवी का सीन हो गया भाई।
बिल्कुल बिल्कुल मूवी का सीन था। बस फिर फटाफट हम होटल पहुंचे और बस नेक्स्ट डे फिर हमारा थाने में लग गया।
अच्छा।
हाँ वो हमने टो करके थाने ले गए थे, पुलिस स्टेशन वही सामने ही था पुलिस स्टेशन, सौ मीटर दूर ही था, सियोलिम, सियोलिम एक्सीडेंट हुआ था।
वो गाड़ी जो ठुकी हुई थी वही थी वो।
तो सियोलिम पुलिस स्टेशन लेके गए, बस शाम तक गाड़ी छुड़वाई और ट्रक में भिजवा दी।
तो भाई ये बताओ जैसे आप इतने लंबे समय के लिए ट्रैवल कर रहे थे इतने ज़्यादा किलोमीटर्स आपको टाइम के लिए ट्रैवल करना है तो क्या क्या इंश्योर रखते हो आप गाड़ी कैसे आपकी पैक्ड रहे क्या क्या चीज़ें सही रहनी चाहिए?
गाड़ी देखो, एक तो सर्विसिंग करा के निकलो आप, अपने टायर चेक करके निकलो, ब्रेक पैड्स, डिस्क, और आप अपना स्पेयर कूलेंट लेके चलो, इंजन ऑयल लेके चलो, एयर पंप लेके चलो, एक्स्ट्रा लेके चलो आप साथ।
एक्स्ट्रा अपने साथ।
You never know कब क्या यूज़ करना पड़ जाए। एयर पंप लेके चलो, पंचर किट लेके चलो, टो रोप लेके चलो। हमारे टो रोप बहुत काम आई क्योंकि गाड़ी हम इस दीपक की एक्स फोर से टो करके लेके गए थे।
अच्छा।
तो टो रोप आप लेके चलो, जंप केबल लेके चलो, बाई चांस बैटरी डेड हो जाए किसी गाड़ी की तो आप स्टार्ट कर सको। मेन तो यही है। बाकी अपना स्टेपनी ज़रूर चेक करो। नॉर्मली लोग स्टेपनी चेक नहीं करते, ऐसे ही निकल जाते हैं।
हाँ ऐसे ही निकल जाते हैं।
आप स्टेपनी चेक करो, उसको क्लीन कराओ, उसमें कोई पंचर नहीं है ये चेक करो, और उसमें अपना टायर प्रेशर प्रॉपर मेंटेन करके चलो।
भाई आपने विद इन सेकंड्स इतनी बढ़िया इन्फॉर्मेशन दे दी ना इसकी इतनी तगड़ी रील, रील कटेगी इसकी।
<laughs> ये मस्ट है।
हाँ भाई ड्रिफ्टिंग का बताओ ड्रिफ्टिंग का कोई किस्सा हुआ हो?
ऐसा कुछ सीन तो नहीं हुआ कभी। हाँ ये है कि जब रील डाली तो वो वायरल होगी और फिर लोगों को परेशानी हो गई, तो उन्होंने कमिश्नर को कंप्लेंट कर दी।
अच्छा।
तो मेरे वहाँ से फिर पुलिस वाले आए, उन्होंने रजिस्टर्ड ऑफिस पे पहुँचे, वहाँ से उन्होंने तीन चार घंटे में फादर का फ़ोन नंबर निकाला कहीं से, उनको कॉल किया कि भैया ऐसे ऐसे आपकी गाड़ी है और ये फ़ोटो भेजी मेरी कि ये बंदा गाड़ी चला रहा था। फिर पापा का फ़ोन आया कि कौन सी वीडियो वायरल होगी, मैं कहा होगी द्वारका वाली। बोले हाँ आए हुआ है पुलिस वाला, तो नंबर दे रहा हूँ तेरा, बात कर ले। तो उसे बात करी तो हज़ार रुपये का फ़ाइन था। मैं कहा पाँच ले जा भाई, दोबारा मत आइयो लेकिन। <laughs> हाँ एक बार ही ख़त्म कर, हाँ बार बार हमें भी परेशान करेगा।
सही बात है हाँ।
तो कुछ नहीं हुआ, क्या था लाइसेंस सस्पेंड करेंगे तो यार स्पीड तो फिफ्टी से नीचे ही था ना।
तो उस रील में वो क्या उस उस रील में क्या हो रहा था? वो जो वायरल हुई थी?
उस रील में था कि फ्लाईओवर था, फ्लाईओवर के नीचे से यू टर्न ले रहा था मैं, तो नॉर्मल रोड थी, द्वारका में था, सेक्टर भूल गया मैं कौन सा था।
ठीक है।
तो उसमें आगे भी गाड़ी आ रही है तो क्लोज रोड नहीं थी वो। अगर कोई आपका व्हीकल नहीं आ रहा वीडियो के अंदर तो उस पर पुलिस एक्शन नहीं ले सकती, क्योंकि वो ये नहीं कह सकती कि रोड मतलब चलती रोड थी या क्लोज रोड थी। अगर कोई ट्रैफिक नहीं दिख रहा तो क्लोज नहीं मानी जाती है वो रोड। लेकिन उसमें आगे इनोवा चल रही थी और बाइकर चल रहा था, तो इसीलिए सीन हो गया।
हाँ। भाई वैसे मैं लोगों को मोटिवेट नहीं कर रहा ऐसे ही पूछ रहा हूँ जनरली कि ड्रिफ्ट मारने की राइट टेक्निक क्या रहती है?
राइट टेक्निक तो फर्स्ट तो यार रियर व्हील ड्राइव गाड़ी होनी चाहिए।
और अगर गाड़ी ऑटोमेटिक भी है उसमें भी बता देना।
हाँ ऑटोमेटिक मैनुअल का इतना कोई फ़र्क नहीं रहता। रियर व्हील ड्राइव होनी चाहिए, ट्रैक्शन कंट्रोल फुल ऑफ करो, और मेन आपका खेल है थ्रॉटल इनपुट और स्टीयरिंग।
थ्रॉटल इनपुट क्या होता है भाई?
थ्रॉटल होता है एक्सेलरेटर, आप कितना थ्रॉटल दे रहे हो, आप कितना स्टीयरिंग इनपुट दे रहे हो, सारा उसी का खेल है। हाँ जब आप थ्रॉटल दे रहे हो तो आपका स्टीयरिंग का जो एंगल है, जैसे ये सेंटर है तो स्टीयरिंग का एंगल आपका कम होना चाहिए। जब आप ऑफ थ्रॉटल हो तो वो एंगल ज़्यादा होना चाहिए। तो मेन है स्टीयरिंग एंगल एंड थ्रॉटल, इसी से आपको गाड़ी कंट्रोल करनी है ड्रिफ्ट के केस में। ईजी पीजी लेमन स्क्वीजी, बस प्रैक्टिस होनी चाहिए। और प्रैक्टिस अपना करो, पार्किंग लॉट जो जहाँ गाड़ियाँ ना हो,
खाली जगह।
भाई आप जब प्रैक्टिस करते थे तो टायर तो बहुत घिसते होंगे।
खाली हो। हाँ,
तो आपके फादर ने कहा नहीं बेटा इतना खर्चा हो रहा है यार गाड़ी वाड़ी में क्या कर रहे हो तुम?
टायर जैसे कॉलेज में था तो कॉल
टायरों के भी क्योंकि रेट बढ़ गए हैं आजकल।
हाँ, जैसे कॉलेज में था तो हफ्ते का एक साइड घिसाता था, पंद्रह सौ में यूज़ लेता था, तो दुखता नहीं था।
तो ये वही है जो चाइनीज़ टायर्स आप बता रहे थे।
नहीं, ये जैसे सुपर्ब का हो गया आपका, सुपर्ब लॉरा, और उस टाइम थ्री सीरीज़ होती थी तो उसमें सेम टायर आता था। तो जैसे कोई सुपर्ब में उतार के ले गया, नए लगवा लिया, तो उसमें पच्चीस परसेंट के अराउंड लाइफ है, वो अपना एक हफ़्ता घिसाया, अगले हफ्ते अपना नया ले लिया, ऐसे चलता था।
जैसे ये वाली गाड़ी रहती है एसयूवी वगैरह जैसे कि थार ही ले लो इन पे भी लग जाती है ड्रिफ्ट या रिस्की रहता है?
आ, इन पे नहीं लग जाएगी बेसिकली।
अच्छा। क्योंकि ये इन गाड़ियों की हाइट ज़्यादा रहती है ना तो
हाँ, सी जी सी जी ज़्यादा होता है इनका, तो पलटने के चांसेस रहते हैं। लेकिन हाँ, अगर आपको पता है आप क्या कर रहे हो तो गाड़ी पलट नहीं सकती, चाहे कोई भी गाड़ी हो।
ड्रिफ्ट के लिए मेनली कौन सी बनी है? सेडान्स है या फिर
इंडिया में तो सेडान ही है।
सेडान ही है।
हाँ, सेडान रियर व्हील ड्राइव आपकी बी एम हो, मर्क हो, कोई भी चलेगी, यही दोनों है। या जैग, जैगुआर भी रियर व्हील ड्राइव है, वो भी सही करती है।
अच्छा।
तो जब आप परमीश भाई की जी वैगन के अराउंड घुमा रहे थे आपको आपको लग रहा था यार गलती से मेरी ना छू जाए इस पे? उनकी तो वो तो कह रहे थे।
मैं एक पॉइंट ये क्लियर करता हूँ कि जो परमीश भाई की जो जी वैगन के उधर जो गाड़ी घुमा रहे हैं, वो मेरा एक फ्रेंड घुमा रहा है।
अच्छा।
हाँ, मैं जो गाड़ी परमीश भाई के जो अराउंड घुमाई है अंदर, वो मैं घुमा रहा हूँ,
अच्छा वो जो पार्किंग लॉट में है वो आप घुमा रहे हो और जो ओपन है जी वैगन के बाहर वहाँ पे आपका फ्रेंड
मैं घुमा रहा हूँ। हाँ, वो धनंजय कटारिया दोस्त है, उसकी गाड़ी है।
भाई पार्किंग लॉट में भी घुमाना बड़ी
अच्छा।
भाई बहुत मुश्किल है वहाँ तो और ज़्यादा खंबे है।
बात है क्योंकि वो होते हैं।
ओपन डिफ है, वो स्टॉक थी तब, तो ओपन डिफरेंशियल होता है गाड़ी में जो रियर व्हील्स की स्पीड को मैनिपुलेट करता है। जैसे ओपन डिफ होगा तो एक टायर अगर स्पिन कर रहा है तो दूसरे पे पावर नहीं जाएगी, उसी पे सारी पावर जाएगी। तो नॉर्मली ड्रिफ्ट कार के अंदर एलएसडी डालते हैं हम, ताकि दोनों टायर सेम स्पीड पे घूमे।
अच्छा।
तो मेरी ओपन डिफ थी और उस पर भी हाँ सही परफॉर्म किया गाड़ी ने। तो मैं लेके ही आया था, वो ड्रिफ्ट के लिए लेके आया था, ड्रिफ्ट बिल्ड बना रहा हूँ अभी, बन रही है, रेडी हो रही है, मैनुअल गियर बॉक्स लग रहा है, एलएसडी लग रहा है, हाइड्रोलिक हैंड ब्रेक लग रहा है, तो काम हो रहा है।
भाई आपको लगता नहीं कभी ये शौक तो पाल लिया लेकिन बहुत महँगा शौक है मेरा।
शौक की कोई कीमत नहीं है।
आए।
जो खुशी मिल रही है वो बढ़िया है उससे क्यों?
हाँ बिल्कुल शौक, बिल्कुल बिल्कुल।
वो मतलब प्राइसलेस है वो।
तो भाई ये बताओ कि बहादुरगढ़ में स्विफ्ट का क्या किस्सा हुआ था?
उसमें भी ये उसमें भी ये
तू कहाँ से अंदर से खोद खोद के लेके आ रहा है?
उसमें ये था कि
भाई व्हाट्सएप कर रहे हो क्या वहाँ से?
भाई ने मेरे को
उसमें ये था कि मैं सेलेक्ट हो गया था थाईलैंड वाले जिम खाना के लिए।
हाँ।
तो बीस दिन थे, बीस पच्चीस दिन थे, महीना लगा लो आप। तो ऐसे ही प्रैक्टिस करनी थी हमें, तो एक भैया है, मैं उनसे स्विफ्ट ख़रीद लाया, उनके पास खड़ी थी एक, तो ख़रीद के लाए। सेकेंड डे था, हम सुबह जल्दी जल्दी उठे, इंडस्ट्रियल एरिया गए, खाली पार्किंग लॉट था, वहाँ कोन लगाए, सेटअप किया और वहाँ प्रैक्टिस कर रहे थे। प्रैक्टिस करके जब वापस आ रहे थे तो मुझे भी नहीं पता क्या हुआ, राइट लेन में ट्रक खड़ा था तो हम दोनों रॉन्ग साइड हो गए। रॉन्ग साइड होके ट्रक को क्रॉस करके कट से हम दोबारा लेफ़्ट आ रहे थे। बस वो मेरे को यहाँ तक याद है कि मैं लेफ़्ट आया, उसके बाद मेरे को याद है कि मैं आईसीयू में था।
और तेरी।
हाँ मुझे नहीं पता कि वो गाड़ी कैसे साइडवेज हुई और ट्रक के अंदर घुसी और स्कल फ्रैक्चर हो गया था मेरा और मतलब हाफ़ फेस पैरालिसिस हो गया और लिगामेंट टीयर हो गए थे बैक में।
ओ शिट
तो
तो भाई आपको कितना टाइम लगा रिकवर होने में?
भाई डेडिकेशन ऐसी थी, मेरे को टोटल बीस दिन लगे।
अच्छा।
हाँ थाईलैंड इवेंट में भी तो जाना था।
मतलब इवेंट की सोच रहे थे आप वो होने के बाद।
बिल्कुल बिल्कुल, इसीलिए ठीक हुआ मैं, क्योंकि विल पावर थी कि इवेंट में जाना है।
अच्छा।
हाँ।
भाई फिर फैमिली ने नहीं कहा भाई तू छोड़ दे ड्राइविंग ड्राइविंग यार।
नहीं नहीं।
अच्छा उन्होंने कहा ही नहीं।
गलती तो मतलब पार्ट ऑफ़ लाइफ है, पार्ट ऑफ़ गेम है। क्रिकेट खेलोगे आप, उसमें बॉल लग सकती है ना, तो ये थोड़ी मतलब कि आप क्रिकेट खेलना छोड़ दोगे। सेम चीज़ है।
भाई अपार्ट फ्रॉम दिल्ली कहाँ के ड्राइवर्स मेजर इंडिया में फेमस है कि मतलब कोई ऐसा एरिया है जैसे?
देखो मैं बताता हूँ, North Indians are better driver than South Indian drivers, ये बुरी लगेगी लोगों को बात, लेकिन ये फैक्ट है। लेकिन क्रेज़ जो है मोटर स्पोर्ट्स का, वो साउथ इंडिया में ज़्यादा है नॉर्थ इंडियन से।
अच्छा।
हाँ मतलब क्योंकि ट्रैक्स वहाँ पे पुराने हैं, जैसे चेन्नई में ट्रैक था, कोयम्बटूर ट्रैक था, तो दो ही ट्रैक होते थे इंडिया में बीआईसी से पहले, तो दोनों साउथ में थे। तो मोस्टली साउथ इंडियंस ही ज़्यादा डेडिकेटेड है और इस फील्ड के अंदर हैं। मतलब ओवरऑल आप ड्राइवर देखोगे तो seventy percent South Indian drivers ही मिलेंगे।
भाई मैं तो आपकी बात से अग्री करता हूँ अपनी ऐसी रोड पे देख लो ऐसे चला रहे होते हैं गाड़ी सपेरे की तरह बाइक बाइक भी चल रही होती है गाड़ी का भी साफ़ बना देते
बिल्कुल बिल्कुल, सांप बना दे सांप।
भाई आपने साउथ इंडियन नॉर्थ इंडियंस में तो कर दिया कि कौन बेहतर है। गर्ल्स और बॉयज़ का भी कर दिया जो स्टीरियोटाइपिंग हो रही है आपके हिसाब से कौन बेहतर है?
देखो, जो मेरे साथ फ्रांस गई थी, वो she is a good driver, अभी वो काफ़ी ऊंचे लेवल पे गई थी, F I A rally star था कंपटीशन, उसमें वो सेकंड रनर अप आई है। अगर वो जीतती तो डब्ल्यू आर सी है, जैसे racing में एफ वन है, ऐसे रैली में world racing championship W R C, तो डब्ल्यू आर सी के लिए सेलेक्ट होती है और डब्ल्यू आर सी के ड्राइवर्स उसको ट्रेनिंग देते और वो डब्ल्यू आर सी में गाड़ी चलाती।
तो मतलब एक एक्सेप्शनल है वो।
तो हाँ, she is टैलेंटेड. हाँ, ऐसे नहीं है मतलब वो भी टैलेंटेड है और भी हैं, तीन चार और हैं जो टैलेंटेड हैं।
भाई डब्ल्यू आर सी वही होती है जो तारा रमपम पिक्चर में सैफ चलाता है।
वो नास्कार है <laughs> वो नास्कार है,
वो तो नैसकार है वो इंडिया में है ही नहीं नैसकार।
वो क्या होता है?
वो इंडिया में है ही नहीं।
अच्छा।
हाँ हाँ
और वो भी तो वो कौन सी होती है भाई जो दो लोग बैठे होते हैं जंगल से में भगाते हैं अंग्रेज वो रैली है।
वो रैली है, वो रैली है। नेट
वो ऑफ रोडिंग रैली है।
वो ऑफ़ रोडिंग है।
ऑफ रोडिंग ही होती नहीं, टारमैक भी होता है, मतलब क्योंकि नॉर्मली डर्ट रूट होता है वो, इसलिए हम उसको ऑफ रोडिंग बोल देते हैं। उसमें एक ड्राइवर होता है, एक नेविगेटर होता है। जब मैं रैली कर
तो भाई वो क्या कर रहा होता है साइड वाला?
नेविगेट, उसके पास वो करता धरता होता है आपका, मतलब आप गाड़ी चला रहे हो लेकिन बता वो रहा है आप कर आगे जाना कहाँ है, टर्न कहाँ है, या कोई डिच है, कोई ट्रिपल कॉशन है, जैसे कोई स्टोन पड़ा हो बीच में, वो सारी रोड बुक उसके पास होती है।
अच्छा।
तो वो सब मतलब एक स्क्रीन होती है या लिखा हुआ होता है सब?
स्क्रीन नहीं होती, पेपर बुक होती है, पेपर बुक होती है।
अच्छा।
प्लस रैली से पहले आपको रूट की रैकी का टाइम मिलता है, आप खुद रूट पे जाओ और अपने नोट्स बनाओ और फिर वो नेविगेटर वो नोट्स पढ़ेगा, उसके हिसाब से आप गाड़ी चलाओगे।
अच्छा।
तो वो जब रैली करते हैं तो वो मेरे फादर ही मेरे को नेविगेट करते हैं। फादर सन डुओ है हम, मैं चलाता हूँ, फादर नेविगेट करते हैं।
ऑसम
भाई आपको जैसे F1 की भी बहुत नॉलेज है आप बता रहे हो कि ट्राई भी किया था।
हाँ मतलब ट्राई नहीं किया मतलब सिंगल सीटर में कभी आ ही नहीं पाया। कभी चलाई नहीं।
तो उसमें वैसे क्या रिक्वायरमेंट रहती है कि अगर किसी को प्रोफेशनली करना हो तो?
Requirement- प्रोफेशनली करना हो देखो अगर आप टैलेंटेड हो और आपको जैसे नॉर्मली आजकल क्या है कि आठ साल के बच्चे को गो कार्टिंग में डाल देते हैं तो उसका टैलेंट जब वो पंद्रह सोलह साल या अठारह साल का होता है तो दिख जाता है कि उसमें टैलेंट है। तो फॉरेन में तो क्या आपको कंपनियां पिक कर लेंगी।
पर इसमें सारी प्रैक्टिस ही नहीं है टैलेंट कैसे काउंट हो रहा है इसमें?
टैलेंट ही है इसमें। प्रैक्टिस तो आपके टैलेंट को थोड़ा सा मतलब अम, कैसे समझाऊँ आपको? फाइन कर देती है।
तो टैलेंट किस सेंस में कि आ,
टैलेंट इस सेंस में कि आपको पता होना चाहिए कि गाड़ी से मैं ये करूँगा तो गाड़ी ये करेगी।
अच्छा।
मतलब आप देखते होगे रोड पे मोड़ पे लोग गाड़ी मोड़ देते हैं और वो दीवार में घुस जाती है। उसको पता ही नहीं कि गाड़ी तू किस स्पीड में मुड़ रहा है और गाड़ी स्पीड में क्या कर सकती है और उसको कैसे कंट्रोल करना है। एक तो कार हो गई, एक ड्राइवर हो गया, तो सेवेंटी परसेंट ड्राइवर है, थर्टी परसेंट कार है। मतलब अगर आपको पता है कि आपको क्या करना है और कैसे गाड़ी को कंट्रोल करना है, तो अगर आपकी गाड़ी स्लो भी है तो भी आप जीत सकते हो।
और आप ये भी बता रहे हो कि हाइट का भी रहता है कुछ।
हाइट का हाँ सिंगल सीटर में रहता है, जैसे गो कार्ट हो गई उसमें हाइट, क्योंकि इंजन कम पावरफुल होता है तो हाइट एंड वेट उसमें काउंट करती है। अगर आपका वेट ज़्यादा है तो आप स्लो हो गई होगे, चाहे आप
और जो प्रॉपर फार्मूला वन जो होती है उसमें
उसमें तो आपका ग्राम्स के अंदर वेट काउंट होता है।
होना चाहिए।
हाँ मतलब वो जो आपके जो टीम होती है आपकी, वो आपको ग्राम्स के अंदर रखती है। जैसे आपका वेट है 54.65 ग्राम्स, जहाँ तक सेकंड डिजिट तक चलता है उसमें। और आप एक रेस के अंदर जनरली डेढ़ घंटे की रेस होती है, तीन से चार के जी लूज़ कर लेते हो वेट, इतना आपकी बॉडी पे जी फोर्स लगता है और इतनी एनर्जी आपकी यूटिलाइज होती
भाई ये बस देखने में ही आसान है कि गाड़ी तो चला रहे हैं।
क्योंकि लोग तो स्टेडियम में देख देख के हो हल्ला तो कर रहे होते हैं ड्राइवर का नहीं पता क्या हो रहा होता।
है।
बहुत टफ है भाई सही बात है अब पता लग रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल। जैसे मैं इंडिया में भी लोग, हाँ जी, बिल्कुल चाहिए, बिल्कुल चाहिए,
इसमें मेंटल स्ट्रेंथ भी बहुत चाहिए है ना? मेंटल स्ट्रेंथ भी बहुत चाहिए कि आदमी इतनी लंबी जैसे रैली में चलाए जा रहा है चलाए जा रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल। मेंटली आपको स्ट्रांग होना पड़ेगा, मेंटली आपको स्ट्रांग।
और इसमें कुछ आंखों का ही है जैसे एयरलाइन में होता है कि सिक्स बाय सिक्स ही होनी चाहिए।
नहीं, ऐसा नहीं है, वो तो चश्मे लगा के सिक्स बाय सिक्स हो गया आप।
अच्छा।
तो भाई चश्मे वैसे रिस्की नहीं है जब आप
क्योंकि हेलमेट पूरा गियर पहना होता है उस
नहीं, हेलमेट हेलमेट में फिक्स हो जाता है।
अच्छा।
हाँ, हेलमेट में स्पेक्स फिक्स हो जाता है, हिलता नहीं।
भाई अब आपने जब Punja Daab में भी काम किया उसके बाद और बड़ी कोई म्यूजिक वीडियोस आ रही हैं किसी बड़े आर्टिस्ट के साथ या किसी आपके?
अभी अर्जुन ढिल्लन के साथ किया एक, हाँ उनके साथ आएगा अभी, देखो कब रिलीज़ होगा सॉन्ग।
अच्छा।
बाकी मूवी वूवी के भी आते हैं आपको ऑफर्स की रेस का सीक्वेंस है भाई आ जाओ गाड़ी लेके ज़रा ड्रिफ्ट ड्रिफ्ट।
अभी इतना बड़ा लेवल नहीं हुआ।
अब हो जाएगा भाई क्या पता पॉडकास्ट के थ्रू कोई डिस्कवर करे आपको।
हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल।
भाई और कुछ बताओ यार आपका करियर इतना इंटरेस्टिंग रहा है रोज़ कुछ ना कुछ किस्से तो होते रहते होंगे।
और हाँ, मेरी फर्स्ट रैली थी रॉयल राजस्थान रैली, तो बड़ी मतलब मेहनत से और प्यार से जिप्सी तैयार करी थी और मैं और फादर गए। काफ़ी सही कर रहे थे हम, फ़र्स्ट लेग हमारी अच्छी गई, सेकंड लेग में सेकंड फ़र्स्ट स्टेज थी मॉर्निंग की।
भाई लेग का कॉन्सेप्ट बता दोगे?
Leg in the लेग होता है आपका सुपर स्टेज जिस पे आपको परफॉर्म करना होता है, प्लस ट्रांसपोर्टेशन, मतलब फुल डे पे जितने भी सुपर स्टेज है और ट्रांसपोर्टेशन है उनका कॉम्बिनेशन एक लेग को कहते हैं। लेग वन लेग टू, मतलब डे वन को leg one, day one is leg one.
समझा नहीं मैं। मतलब विनर कैसे डिसाइड होगा? अच्छा और कितने दिन का इवेंट होता है?
दो दिन का इवेंट था तो दो लेग थी, लेग वन लेग टू,
और लेग वन की टाइमिंग और लेग टू की timing match ऐड होके जो जिसकी सबसे अच्छी होगी वो जीत जाए।
timing add होएगी। यस यस, हाँ कैटेगरी वाइज।
ठीक है।
तो लेग वन हमने करी, सही थे हम, काफ़ी सही चल रहे थे। लेग टू में भी हम काफ़ी सही, हमने फर्स्ट स्टेज थी एस एस फोर थी, एस एस फोर में हमने स्टार्ट लिया, हमने तीन चार कंपटीटर ओवरटेक भी करे और लगाओ फाइव हंड्रेड मीटर पहले जहाँ पे आपका स्टॉप बॉक्स आया, रैली फ्लाइंग फिनिश बोलते हैं रैली में, फ्लाइंग फिनिश आई, उससे पहले सूखी घास थी और हम हल्के से ऑफ रूट हुए क्योंकि आपका जीपीएस लगा होता है गाड़ी में, प्लस रोड बुक होती है, तो वो जीपीएस ने गलत लोकेशन दिखाई, थोड़ा स्लो हो गया क्योंकि सिग्नल नहीं होगा, और हम हल्के से ऑफ रूट गए, ऑफ रूट से सही रूट पे आ रहे थे तो सूखी घास थी काफ़ी, तो जैसे ही जिप्सी उसके ऊपर से गई गाड़ी हमारी तो एग्जॉस्ट इतना गर्म था कि वो घास ने आग पकड़ ली और मतलब with in like a minute और टू हमें स्मेल आई, हम गाड़ी से उतरे तो देखा पीछे और मतलब पचास फुट पीछे से वो सारी घास के अंदर आग लगी हुई है और इंजन ने आग पकड़ ली और बस देखते देखते पंद्रह मिनट में पूरी गाड़ी जल गई, रैली ख़त्म।
अरे तेरी।
और उसके लगाओ आप एक महीने बाद डेजर्ट स्टॉर्म थी, दूसरी जिप्सी खरीदी हमने, रेडी कराई, डेजर्ट स्टॉर्म गए और अपनी कैटेगरी में सेकंड आए। उसके बाद सजोबा थी, फर्स्ट माउंटेन रैली थी मेरी सजोबा। सजोबा होती है चंडीगढ़ से शिमला, शिमला से चंडीगढ़, सारा मतलब ऑफ रूट कच्चा रास्ता होता है। तो उसमें भी हमने ट्वेंटी सिक्स से स्टार्ट किया था और ओवरऑल फोर्थ फिनिश किया, वो भी काफ़ी सही था। फिर next rally royal Rajasthan rally, फिर हम गए नेक्स्ट ईयर और उसमें हम ओवरऑल थर्ड आए। थर्ड आए क्योंकि मतलब हमारी स्टॉक जिप्सी थी इंजन वाइज, तेरह सौ सीसी का इंजन आता है तो हम वही यूज़ कर रहे थे। बाकी जो जिप्सी जो हमसे ऊपर थी वो सोलह सौ थी और एक पजैरो थी।
तो जो आप जिप्सी तैयार कराते हो और जब आप रेस फिनिश करते हो तो ये रिकवर हो जाती है इन्वेस्टमेंट या ये?
नहीं, इन्वेस्टमेंट रिकवर नहीं होती, आपके लगते ही हैं।
अच्छा।
मैं कह रहा था ये जो आपकी आप बता रहे हो कि चंडीगढ़ से शिमला ऑफ रोडिंग करके आप पूरा जाते हो तो ये सब ऑर्गेनाइज कौन कराता है?
हाँ
स्पॉन्सर्स और ये?
नहीं, ऑर्गेनाइज जैसे सजोबा है, सजोबा एक कॉलेज है, वो स्कूल भी है कॉलेज भी है सजोबा चंडीगढ़ में, तो उनकी जो एलुमनाई हैं वो ऑर्गेनाइज कराती है, वो सारे गेम्स कराती हैं।
अच्छा।
फुटबॉल भी हो गया आपका, मतलब अलग अलग जो भी आपके स्पोर्ट्स होते हैं सारे स्पोर्ट्स की चैम्पियनशिप कराती है, तो ऐसे वो रैली भी कराते हैं।
अच्छा। भाई ये देखो एज अ स्पोर्ट तो मुझे लगता है आगे आना चाहिए और इंडिया में।
अब देखो आना चाहिए, मोटो जीपी तो आ रही है, इस साल आना था मोटो जीपी को।
हाँ।
इसकी अवेयरनेस नहीं है मुझे लग रहा है अभी लोगों को पता नहीं है।
अवेयरनेस तो है, लेकिन हाँ वो जब तक एक्सपीरियंस नहीं करेंगे तो उनको पता नहीं चलेगा कि स्टार्ट करने के लिए वो इतना भी एक्सपेंसिव नहीं है। उनको लगता है मेरे को ये गाड़ी चाहिए तभी मैं उसमें पार्ट ले पाऊँगा, ऐसा नहीं है। कोई भी गाड़ी हो आपके पास, कैटेगरी डिवाइड होती है आपके सीसी के हिसाब से, जैसे एक लीटर इंजन तेरह सौ, सोलह सौ, उसके हिसाब से कैटेगरी। आप कोई भी गाड़ी लाओ, एमेच्योर कैटेगरी में एंट्री डालो, देखो दो तीन इवेंट कहाँ आप कहाँ स्टैंड कर रहे हो, आप कैरी फॉरवर्ड करना चाहते हो तो करो, वरना अपना शौक सोचो, शौक पूरा कर लिया।
भाई प्लस इंडिया की जनता ना एग्जाम्पल्स देखकर भी इंस्पायर होती है। जैसे अगर स्पोर्ट्स की बात की जाए तो इंडिया इंस्पायर ही क्रिकेट से होती है। अब अगर आपके इसमें अब एग्जाम्पल्स इतने नहीं बन पाए, चलो जितने बने वेल एंड गुड है, बहुत अमेजिंग उन लोगों ने अपने करियर में किया, बट
ट्रू ट्रू, ये तो है, ये तो है ही। इतने, हाँ बिल्कुल, क्रिकेट जितने नहीं है, प्लस उनको दिखता है कि भाई क्रिकेट में ही पैसा है, तो हर कोई चाहता है कि भाई मैं तो इसी स्पोर्ट्स के अंदर अपने बच्चे को डालूँ।
हाँ यही करना है मुझे, हाँ।
बिल्कुल बिल्कुल।
सही चीज़ है भाई।
कौन से कॉलेज में थे वैसे?
मैं था I T M, institute of technology and management, Palam Vihar, Gurgaon.
अच्छा तो वहाँ पे तो फुल टोरा होगा आपका एक लड़का है जो बढ़िया कि भाई इससे इसके आगे गाड़ी मत तेज चलाओ वरना ये तो
हाँ वहाँ था, बिल्कुल बिल्कुल, नहीं बिल्कुल बिल्कुल, हाँ नहीं सही था। मतलब रोड पे भी जब आवाज़ आती थी तो मैं देखता था पब्लिक फुटपाथों पे चढ़ गई है, <laughs> मैं मेरा पाथ क्लियर हो गया।
हाँ इसे कहते हैं प्रॉपर दिल्ली एनसीआर का लौंडा भाई।
तो ये तो था, मतलब खुश थे काफ़ी जब कॉलेज ख़त्म हुआ लोग कि जान बची लाखों पाए।
<laughs> चलो भाई पॉडकास्ट में मजा आ गया यार, आपने जो बढ़िया बढ़िया बातें बताई, अपने किस्से बताए, और जितने भी लोग इंस्पायर हो रहे हैं भाई इससे जरूर इस चीज पे।
भाई कुछ दिल्ली एनसीआर के लोगों के लिए या कुछ ऐसा क्लब या कोई इंस्टाग्राम पेज जहाँ से वो रीच आउट कर
या आपसे जुड़ सकते हो।
देखो बिल्कुल मेरे से तो जुड़ ही सकते हो, F10 Dalal मेरी इंस्टा आईडी है।
सकते हैं या?
बाकी B and D motor sports के पेज को फॉलो करो, उस पर आप वो रेस इवेंट्स ऑर्गेनाइज करते हैं तो उस पर आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगी। बाकी अगर आपको रैपिंग, डिटेलिंग या हेडलाइट से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज है तो फ्रेंड का काम है हेडलाइट अपग्रेड इंडिया और द डिटेलिंग गैराज, वो पेजेस को फॉलो करो। और
डिटेलिंग गराज तो सुना है हमने काफी।
सही है, अभी इसने किया है शुरू, अभी चल रहा है, बैठा है बाहर। हेडलाइट अपग्रेड इंडिया भी काफ़ी सही है, मतलब वर्थ इट होगा उससे आप जो भी काम कराओगे।
ऑसम है भाई मज़ा आ गया।
शानदार शानदार पॉडकास्ट हुआ
डन है भाई डन है।
मिलते हैं दोस्तों आप।
आपको मजा आया ना?
बिल्कुल बिल्कुल।
<laughs>
बाकी एक डायलॉग है अपना, चलती है गाड़ी उड़ती है धूल, जलते हैं चेले खिलते हैं फूल।
अरे क्या बात है।
तो हमेशा ये याद रखो और आगे बढ़ो।
भाई, बहुत रंगीन आदमी हो आप, बढ़िया मजा आ रहा है, चलो बातें करते रहो।
भाई कैमरा पे लोगों को दिख नहीं रहा भाई का पूरा हुड बैठा है पीछे पाँच छह लोगों का और फुल मज़े ले रहे हैं भाई।
वो हमारा साथ ही रहता है, हम कहीं भी जाएंगे छः सात लोग हम साथ ही जाएंगे।
अच्छा।
हाँ, परमीश भाई के शूट पे भी सब साथ थे, हर जगह साथ होते हैं।
अच्छा।
अच्छा।
हाँ, बाकी
भाई इसका हम मतलब क्या समझे कि पंगा वंगा पड़ पड़ता रहता है पेलने वालने वाले लोग हैं।
नहीं, अगला लेता ही नहीं।
अच्छा।
चिल करवा देते होंगे और ज़्यादा कि और नीचे आ जाओ।
पहले भी हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल
चलो सही है। आपको मज़ा आया ना भाई? हमने तो सेवा बढ़िया करी कहीं हमारा ही नंबर लगा दे सारे भाई मिलके।
चलो भाई जनता से दरख्वास्त है, मजा आया तो अपने हिसाब से like, comment and do share this podcast and subscribe to the channel also.
and F10 Dalal भाई का इंस्टाग्राम डिस्क्रिप्शन में भी है स्क्रीन पे तो कई बार आपको दिखा होगा। जाओ भाई को फॉलो कर लो कोई भी क्वेरीज भाई हमारी ऑडियंस से आए आप वेलकम कर देना।
बिल्कुल बिल्कुल, ऑलवेज welcome.
ड्राइव सेफली, कोई ज़्यादा जोश में आके तेज़ गाड़ी ना चलाए ये पॉडकास्ट सुन के।
बिल्कुल, Specially Fast and Furious movie देख के जब आते हैं तो गड़बड़ कर देते हैं लोग बाग जोश में आके।
क्यों भाई?
भाई ने जो भी टेक्निक बताई थी ना वो एक्सेलरेट वाली, ये करने वाली, वो मत अप्लाई कर देना भाई पे एक्सपीरियंस।
वो प्रोफेशनल हैं इसलिए कर रहे हैं भाई।
हाँ
तुम ये मत सोचो कि इस गेम में आगे आना है हमें वो करना है। भाई ने फोर्थ क्लास में चला दी थी गाड़ी तो हम भी चला
रोड्स पे, रोड्स पे अपना आराम से ही चलाओ।
भाई परमिशन ज़रूरी है, अगर करना भी है जिद अड़ी हुई है तो घर वालों की परमिशन प्लस खुला एरिया उसी में ही करना है।
बाकी तुम समझदार ही हो।
Bye bye.
चलो जी।